A man is known by the company he keeps, ये कहावत तो आपने सुनी होगी, या एक बंदा अपनी कंपनी या अपने दोस्तों की सोहबत से पहचाना जाता है। अगर हम इसी कहावत को फिट करें डेटा पे, फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि एक डेटा पॉइंट अपने इर्द गिर्द वाले डेटा पॉइंट्स की सोहबत से पहचाना जाता है, तो यही K-Nearest Neighbor algorithm काम करते हैं। Machine Learning के अंदर जब हम किसी चीज़ को या तो रिग्रेशन की तरफ लेके जाते हैं या क्लासिफिकेशन की तरफ लेके जाते हैं, तो ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं कि आप किस तरीके से उसको क्लासीफाई कर रहे हैं या किस तरीके से प्रिडिक्ट कर रहे हैं किसी एक वैल्यू को। जब आप एक डेटा पॉइंट को किसी टू डी कोऑर्डिनेट के अंदर प्लेस करते हैं तो उसके इर्द गिर्द जो करीबी रिश्तेदार या करीबी पॉइंट्स या उस डेटा पॉइंट्स के करीब करीब जो लोग होते हैं, आप उनकी बेसिस पे उस डेटा पॉइंट को कोई नाम देते हैं या उसको क्लासीफाई करते हैं। सेम वही बात होगी, a man is known by the company he keeps, और यहाँ पे मैं कहूँगा a data point is known by the points nearby, ठीक है, या a data point is known by the company he keeps. तो इसी तरीके से K-Nearest Neighbor algorithm को हम देखेंगे। और अक्सर औकात आपको भी पता है कि इस्लाम के अंदर भी एक बात बताई जाती है कि अपने नेबर्स का ख्याल रखें। सेम वही चीज़ है, अगर आप अपने नेबर का ख्याल रखेंगे तो आपके नेबर जो हैं वो आपका ख्याल रखेंगे। तो यही सिनेरियो सारा चलता है जब आप K-Nearest Neighbor algorithm के ऊपर काम करते हैं। Let's dive into it. मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। अब हम देखते हैं कि K-Nearest Neighbor जो है वो किस तरीके से काम करता है and how it can help us to actually work in different planes. तो अब हम K-Nearest Neighbor पे बात करते हैं। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर अगर मैं यहाँ पे एल्गोरिथम का नाम लिखूँ, so this is called K-Nearest Neighbors, N E I G H B O U R, K-Nearest Neighbors. ये हमारे पास जनाब जो एल्गोरिथम है K-Nearest Neighbor का, हम इसके थ्रू काम करेंगे आज, और आज हम देखेंगे कि K-Nearest Neighbor हमें किस तरीके से हेल्प आउट करता है whenever we are dealing with anything like K-Nearest Neighbor algorithm या हमारे पास कोई और सिनेरियो जो है वो आता है। So just give me one second. K-Nearest Neighbor को हम knn भी बोलते हैं, और आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर एक ब्रांड भी है knn का, जो बेसिकली knn चिकन का एक ब्रांड है जो पैक करके आपको चिकन देते हैं। But on the other side मैंने कैसे इसे याद रखा था knn के नाम से, यानी कि K-Nearest Neighbors. तो knn जब भी आप सुनेंगे तो आपके पास K-Nearest Neighbor जो है आपके माइंड में ये वाला एल्गोरिथम जो है वो आएगा, ठीक है। अब K-Nearest Neighbor के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, सबसे पहली चीज़ मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। आपके पास ये एक टू डी प्लेन के अंदर एक ग्राफ है, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास हैं रेड पॉइंट्स यहाँ पे आपके पास हैं जनाब ग्रीन पॉइंट्स और यहाँ पे आपके पास हैं जनाब ये वाले ब्लू पॉइंट्स, ठीक है। अब मेरे पास इस तरीके से तीन कैटेगरीज आ गई हैं, रेड पॉइंट, ब्लू पॉइंट और ग्रीन पॉइंट। से फॉर एग्जांपल मेरा जो एक अननोन पॉइंट है वो कहीं पे यहाँ पे जाके रुकता है, ये जो वाइट वाला है ये मेरा अननोन पॉइंट है। So what can we do in order to identify कि ये वाला जो पॉइंट है ये किस क्लास के अंदर शिफ्ट होना चाहिए। We are talking about classification, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसके नियरेस्ट, नियरेस्ट नंबर जो है, के जो है वो कोई भी एक नंबर है जितने नियरेस्ट पॉइंट आपने देखने। अगर मैं बोलूँ कि नियरेस्ट के नंबर वन है तो मैं यहाँ पे इसका जो नियरेस्ट एक पॉइंट है उसको देखूंगा, विच इज़ दिस वन। अगर K-Nearest वन मेरे पास ये आ रहा है तो इसका मतलब है कि सबसे पहला जो नियरेस्ट पॉइंट है वो है ग्रीन वाला, तो मैं इसको कह सकता हूँ कि ये ग्रीन क्लास के अंदर चला जाएगा, ठीक है। अगर मेरे पास यही के की वैल्यू दो हो तो मैं दो नियरेस्ट पॉइंट देखूंगा, which could be this one and this one, फिर भी मैं ऐसे कहूँगा कि ये ग्रीन क्लास के अंदर है। लेकिन अगर मैं इसी वाइट पॉइंट के इर्द गिर्द के का नंबर पाँच रखता हूँ तो इस वाइट पॉइंट के करीबी पांच पॉइंट हम देखेंगे, दो ये हो गए, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया और पांचवा ये हो गया, ठीक है। अब हमारे पास तीन ग्रीन पॉइंट्स हैं, दो जो हैं वो रेड पॉइंट्स हैं। तो हम क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल जो हमारे पास रेड पॉइंट्स हैं वो आए हैं जनाब दो, और जो ग्रीन पॉइंट्स हैं वो हमारे पास जो इस दायरे में आए हैं वो हैं तीन। तो जिनकी वैल्यू ज़्यादा होगी हम उस क्लास के अंदर इसको शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। यानी कि इस पॉइंट से जिन पॉइंट्स की वैल्यू, यानी कि जिन पॉइंट्स का मॉड बेसिकली मॉड ज़्यादा होगा हम उसके अंदर इसको कन्वर्ट कर देंगे, उस क्लास के अंदर इसको क्लासीफाई कर देंगे, ठीक है। पहली चीज़ तो ये होगी। सेकंड, अगर यही काम हमने क्लासिफिकेशन का करना हो तो हम कोई भी एक अननोन पॉइंट लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये पॉइंट यहाँ पे आ रहा है तो हम इसके नियरेस्ट पॉइंट देखेंगे। से फॉर एग्जांपल ये सभी रेड के पॉइंट जो हैं वो नियरेस्ट हैं, तो हम कहेंगे कि ये इसकी क्लास भी रेड है। तो बहुत आसान हो जाता है इसकी बेस पे हमारे पास किसी चीज़ को क्लासीफाई करना, ठीक है, Nearest Neighbor की बेस पे। तो के क्या है Nearest Neighbors में? के है नंबर ऑफ नेबर्स, कितने नंबर आपने लेने हैं। जैसे आपको भी पता है कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू में देखा जाए तो हमारे पास Nearest Neighbors जो हैं वो चालीस घरों को हम बोलते हैं कि ये हमारे नेबर्स हैं, ठीक है, चालीस घरों को। तो हमारे पास अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि इस एक पॉइंट के अंदर अगर आप इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि आपके नेबर्स में कितने लोग होते हैं तो वो आप चालीस कह सकते हैं। तो के हमारे पास इस जगह का कितना आया, चालीस। सिमिलरली जब आप के का नंबर डिसाइड करते हैं, it depends on the number of points. ये इतना ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए कि यहाँ पे मैंने पॉइंट लगाया है और मैं कहूँ के का नंबर है जी सौ, ठीक है, तो क्या होगा, इस पॉइंट के इर्द गिर्द सारे के सारे पॉइंट्स इसके घेरे में आ जाएंगे, तो हम फिर से कंफ्यूज हो जाएंगे कि किस में जाना है, ठीक है। सो इस वजह से हमने एक छोटा सा ऐसा वैल्यू डिफाइन करनी है which shouldn't be more than the numbers of points. ये नहीं होगा कि आप यहाँ पे सारे के सारे पॉइंट्स को इसके अंदर देख लें, आपने करीबी कुछ पॉइंट्स को देखना है और उनकी बेस पे डिसाइड करना है कि ये किस क्लास में जाएगा या इसकी वैल्यू क्या होगी। एक और रिग्रेशन के हवाले से अगर देखा जाए तो K-Nearest Neighbor बहुत ही आसान है रिग्रेशन के लिए भी। से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये मैंने इस तरीके से कुछ पॉइंट्स लगा दिए और यहाँ पे मेरे पास रेड क्लास के भी पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये मैंने पॉइंट लगा दिए। अब मैं एक पॉइंट यहाँ पे फिट करता हूँ which is this yellow point, और मेरा मानना है कि येलो पॉइंट को हमने कोई वैल्यू देनी है। वैल्यू से मुराद कि ये रिग्रेशन की प्रॉब्लम है, हमने रिग्रेशन को मद्देनज़र रखते हुए येलो पॉइंट को कोई ना कोई एक वैल्यू देनी है। अगर आप इसको और भी जूम इन करें तो आपने क्या करना है, इसके करीबी अगर k is equal to 3 है तो आपने इसके करीबी 3 पॉइंट्स की वैल्यू देखनी है। पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये। इन तीनों की वैल्यूज़ लिख लें। तो पहले पॉइंट की वैल्यू से फॉर एग्जांपल 2 है, इसकी 2, 3 और इसकी 1 है, तो 2, 3 और 1, ये 3 वैल्यूज़ हो गई, ठीक है, जो आपके करीबी रिश्तेदार हैं इस एक पॉइंट के या करीबी पॉइंट्स हैं। आपने क्या करना है, या तो इनका मीन लेना है या आपने इनका मीडियन लेना है, ठीक है। मीन या मीडियन लेके आपने जो इनका मीन या मीडियन होगा, फॉर एग्जांपल 2 और 3 5 और 1 6 डिवाइडेड बाय 3, ये आता है 2, ठीक है। मीडियन इसके अंदर है 2, मीडियन भी 2 है, मीन भी 2 है। तो आप क्या करेंगे, उस एक पॉइंट की वैल्यू उस हिसाब से आप दे देंगे। से फॉर एग्जांपल जो मेरा अननोन पॉइंट है उसकी वैल्यू भी 2 है, क्योंकि मेरे पास के की वैल्यू 3 थी तो मैंने उसको 2 वैल्यू दे दिया। तो अगर आपने न्यूमेरिक वैल्यू को प्रेडिक्ट करना है, so you can rely on mean and median of neighbours, mean and median पे आप रिलाई कर सकते हैं। और अगर आपने क्लासीफाई करना है then you have to rely on the mod of nearest neighbour. तो मीन, मीडियन और मॉड ऑफ नियरेस्ट नेबर्स की बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि which of the points are there to classify. और यही आपके पास जो है ये वाला एल्गोरिथम शो करता है कि आप K-Nearest Neighbor की बेस पे कैसे काम कर सकते हैं। ये है जी K-Nearest Neighbor algorithm, और इसको आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने अभी आपको बताया। और एडवांटेजेस क्या हैं K-Nearest Neighbor को यूज़ करने के, देयर आर मेनी एडवांटेजेस। अगर आप एडवांटेजेस की बात करें ना, believe me tons of advantages are there to use K-Nearest Neighbor. तो मैं यहाँ पे अगर एडवांटेजेस लिखूँ जब आप K-Nearest Neighbor को यूज़ करते हैं, सबसे पहला आपके पास जो एडवांटेज होता है, ये बहुत ही सिंपल एल्गोरिथम है। आपने भी देखा कि नियरेस्ट नेबर्स की बेस पे आप इसको आ, बना सकते हैं, इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो अक्सर औकात इसमें ट्रेनिंग जो है वो आप डेटा की करने की ज़रूरत नहीं होती, ट्रेनिंग फेज से आप डायरेक्टली आगे भी जा सकते हैं, ठीक है। यानी कि ये क्या करता है, ये सारे के सारे पॉइंट्स को मद्देनज़र रखता है और के की वैल्यू की बेस पे आपको प्रिडिक्ट करके दे देता है। So you don't need to train the model. आपके पास सारे के सारे डेटा पॉइंट्स पड़े हैं एक स्पेस, एक स्पेस के अंदर, आप अपना डेटा अननोन रखें और उसको मेजर कर लें सिंपल। तो ट्रेनिंग फेज़ का जो टाइम है हमारे पास डिस्क्रिमिनेटिव स्टडी के बेस पे, ये ट्रेनिंग हम रन तो करेंगे बट ये इतना ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, तो ट्रेनिंग फेज़ में ज़्यादा टाइम हमारा नहीं लगता, ठीक है। और यूजुअली आप ट्रेनिंग फेज़ को मिनिमाइज़ भी कर सकते हैं। तीसरी चीज़, ये वर्सेटाइल है, इतना वर्सेटाइल है कि आपको मैं अभी बताता हूँ कि ये जो पॉइंट्स हैं, कौन सा पॉइंट नियरेस्ट है, इसको फाइंड आउट करने के लिए आपके पास तीन से चार किस्म के डिस्टेंसेस होते हैं, ठीक है, जो ज्योमेट्री के अंदर यूज़ किए जाते हैं। मैं उनके नाम आपको अभी बता देता हूँ। पहला होगा हमारे पास यूक्लिडियन डिस्टेंस, दूसरा होगा मैनहट्टन डिस्टेंस, तीसरा होगा Minkowski, and the fourth one which usually people use is called Ham distance, Hamming distance, sorry for that, Hamming distance. लेकिन यूक्लिडियन, मैनहट्टन एंड मिंकोस्की, ये तीन डिस्टेंसेस यूज़ होते हैं। ये क्या करते हैं, अगर मैंने इस पॉइंट का इस पॉइंट से डिस्टेंस मापना है जिसकी बेस पे हम नेबर्स को सिलेक्ट करते हैं, तो हमारे पास कई तरीके होते हैं उस डिस्टेंस को मापने के, जो इंशाल्लाह आज के लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा। उनमें से यूक्लिडियन, यूक्लिडियन, मैनहट्टन एंड मिनकोस्की, इन तीनों डिस्टेंसेस को देखेंगे और हम इनकी मैथमेटिकल इक्वेशंस भी देखने वाले हैं। सो बेसिकली ये सिंपल है, वर्सेटाइल है और ट्रेनिंग फेज़ के अंदर इतना कोई ज़्यादा रफड़ नहीं डालता। बट इसके कॉन्स के अंदर अगर देखा जाए, मतलब कॉन्स, इसके कॉन्स भी हैं। पहला इसका जो कॉन है, यानी कि डिसएडवांटेज जो है, वो ये है कि जनाब ये कंप्यूटेशनली बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है अक्सर औकात। कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव यानी कि जब आप इस पर काम कर रहे होते हैं ना, तो ये क्या करता है, कंप्यूटेशन बहुत ज़्यादा लेता है। क्यों? क्योंकि जब आपने के की वैल्यू पचास कर दी ऐसे फॉर एग्जांपल, तो इसने हर एक पॉइंट का डिस्टेंस मापना है, फिर उसकी बेस पे करीबी पचास पॉइंट देखने हैं, और पचास तब पहुंचेगा जब वो बाकियों का डिस्टेंस माप लेगा। सो आर्बिट्रेरी रेंडमली ये स्टार्ट करता है डिस्टेंस को मापना और करीबी पचास को फाइंड करता है। इसका मतलब है इसने अच्छा, अच्छे से पूरे के पूरे डेटा सेट को देखना है, फिर पचास को फाइंड आउट करना है, ठीक है। दूसरी चीज़, ये सेंसिटिव है to imbalance data, sensitive to imbalance डेटा, यानी कि ऐसा डेटा जो इम्बैलेंस्ड है, ठीक है, यानी कि जो बाइस्ड डेटा है, ठीक है, और जो डेटा आपको बताता है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास जो मेन क्लास है, सबसे बड़ी क्लास आपकी जो है जी रेड है, फिर आपके पास जो येलो क्लास है उसके अंदर सिर्फ चार पॉइंट है, तो ये सेंसिटिव होता है। यानी कि ज़ाहिर बात है अगर रेड के पॉइंट ज़्यादा हैं तो ऑब्वियसली जो अननोन पॉइंट आएगा ऑटोमेटिकली रेड क्लास में चला जाएगा। सो इम्बैलेंस का मतलब है अगर येलो के पॉइंट कम हैं और रेड के पॉइंट ज़्यादा हैं तो ये रेड की तरफ हर किसी को धकेली जाएगा। That is why this is sensitive to imbalance data. Imbalance data क्या होता है कि एक क्लास की वैल्यूज़ कम होना, दूसरी क्लास की ज़्यादा होना, यानी कि बैलेंस ना होना, ठीक है। तीसरी चीज़ ये है कि ये इररेलेवेंट फीचर्स के लिए भी सेंसिटिव है, सेंसिटिव टू इररेलेवेंट फीचर्स, यानी कि जब आप काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आपके पास है ना, से फॉर एग्जांपल फीचर से मुराद है कि उन्नीस इनपुट कॉलम आपने ले लिए और कुछ कॉलम्स ऐसे हैं जिनका लिंक ही कोई नहीं बनता किसी एक पॉइंट को डिस्क्राइब करने के लिए, तो इम ये सेंसिटिव हो जाता है उन इररेलेवेंट फीचर्स की बेस पे। से फॉर एग्जांपल अगर आपने अपनी स्पीड टेस्ट करनी है, यानी कि मैं कितना तेज़ भाग सकता हूँ, तो आप फूड को देख सकते हैं, वाटर इनटेक को देख सकते हैं, लेकिन अगर साथ में आप अपने नाम को भी इसमें रख लें कि मेरे नाम की बेस पे स्पीड का बड़ा रोल है, अगर मेरा नाम अमार है तो मैं तेज़ नहीं भागूंगा, लेकिन अगर मेरा नाम उसैन बोल्ट है तो मैं तेज़ भागूंगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो ये इररेलेवेंट फीचर हो गया। इस तरह के फीचर्स क्या करते हैं, इस एक डिस्टेंस के ऊपर बड़े असर अंदाज होते हैं, ठीक है। So we need to find out relevant features in order to work with K-Nearest neighbor algorithm. तो हमने देखा के नियरेस्ट नेबर होता क्या है और किस तरीके से उसके एडवांटेजेस हैं। सिंपल है, ट्रेनिंग फेज में जाता है, वर्सेटाइल है। देन कॉन्स हमारे पास है computationally expensive, sensitive to imbalance data and then sensitive to irrelevant factors या फीचर्स, सॉरी। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे पास आती है कि ये यूज़ कहाँ पे होता है, where do we use this, applicable कहाँ पे है, दिस मीन्स knn कहाँ पे यूज़ होगा। आपके माइंड में बहुत ज़्यादा थ्योरी आती होंगी, लेकिन मैं आपको तीन मेजर पॉइंट्स बताता हूँ। ये जो रिकमेंडेशन सिस्टम है उसके अंदर यूज़ होता है रिकमेंडेशन सिस्टम, यानी कि ये जो आप एड्स वगैरह देखते हैं ना अपनी यूट्यूब के ऊपर, उसके अंदर, और अगर आप data science सर्च कर रहे हैं तो आपको data science से रिलेटेड चीज़ें जो मिलती हैं वो बेसिकली आपके डिस्टेंस की बेस पे आपने क्या सर्च किया और वो किस कैटेगरी से डिस्टेंस पे है, उस बेस पे आपको एड्स वगैरह देते हैं या आपको नेक्स्ट वीडियोस रिकमेंड करते हैं। तो रिकमेंडेशन सिस्टम इसकी बेस पे चलता है। आपकी फाइनेंशियल सर्विस, फाइनेंशियल सर्विसेज इसकी बेस पे चलती हैं, ठीक है। आपका बैंकिंग का जो लोन सिस्टम है उसके अंदर भी ये ऑटोमेटिक लोन्स के अंदर, बैंकिंग सिस्टम्स के अंदर ये यूज़ होता है, ठीक है, K-Nearest Neighbor। आपके हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर ये यूज़ होता है कि कौन बंदा कितना हेल्दी है और अगर वो उसके कोई फैक्टर्स हैं तो हेल्थ, हेल्थ केयर सिस्टम जो है उसके अंदर ये यूज़ होगा, हेल्थ केयर सिस्टम, ठीक है। And there are many other, uh, other things like that जहाँ पे आप क्लासीफाई करते हैं चीज़ों को, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल बैंकिंग या फाइनेंस की बात करूँ तो बैंकिंग के सेक्टर के अंदर फ्रॉड डिटेक्शन में K-Nearest Neighbor बहुत यूज़ होता है। फ्रॉड डिटेक्शन, फ्रॉड डिटेक्शन में कैसे, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अगर मैंने ज़िंदगी में आप कह लें कि पिछले पाँच छः साल के अंदर कोई पचास हज़ार से ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं की, ठीक है, तो वो एक क्लस्टर बन गया कि इसकी रेंज जो है दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार तक ट्रांजैक्शन की होती है। और एक दिन मैं अचानक बैठा बैठा पाँच लाख की ट्रांजैक्शन कर दूँ तो ये फ्रॉड डिटेक्शन के ज़ुमरे में आ सकता है, बिकॉज उसकी क्लास ही कोई नहीं मैच कर रही जो मेरे पिछले पैटर्न्स हैं डेटा के उनके साथ। तो बैंक विल कॉल मी और they will ask me an O T P और समथिंग लाइक दैट, जिसकी बेस पे वो इसको बेसिकली फ्रॉड से बचाने की कोशिश करेंगे। और इस तरह के रेड अलर्ट जो होते हैं, ख़ासतौर पे स्पैम फिल्टरिंग और समथिंग लाइक दैट, ये उनसे बचाने के लिए हमें बड़ा, अ, हेल्पफुल साबित होता है। सो वी नो कि फ्रॉड डिटेक्शन के अलावा फाइनेंशियल सर्विसेज जो लोग देते हैं वो आपको क्लासीफाई करने के लिए तौर पे यूज़ हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल लोन्स वगैरह जो देते हैं, अ, वो इस एल्गोरिथम को लगा सकते हैं। और हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर आपको अगर सिंपली बुखार हो रहा है और आप थोड़ा बहुत बीमार होते हैं तो आपका हेल्थ केयर जो है वो एक स्पेसिफिक क्लास के अंदर चला जाएगा, यानी कि इसका ख़र्चा इतना नहीं है। और सेकंड, अ, जगहों पे हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर अल्लाह माफ़ करे अगर किसी को कोई, अ, बड़ी, अ, गंदी कोई बीमारी लग जाए तो उनकी जो क्लास है वो टोटली डिफरेंट हो जाएगी। देन दे नो कि इस बंदे का हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर इंश्योरेंस को ज़्यादा पे करना पड़ता है, स्पेशली मैं वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात कर रहा हूँ। सो दिस इज़ हाउ आपका जो K-Nearest Neighbor algorithm है ये काम करता है। एंड K-Nearest Neighbor के अंदर आप इस तरीके से डिफरेंट चीज़ों को समझ सकते हैं कि आप किस से, अ, कैसे चीज़ों को क्लासीफाई कर रहे हैं या रिग्रेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पहली चीज़ ये है आप इसको रिग्रेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, रिग्रेशन जिसके लिए आप मीन या मीडि-, मीन या मीडियन को लेंगे अपने नेबर्स के, ठीक है। और सेकंड आपके पास है जनाब क्लासिफिकेशन, और क्लासिफिकेशन में आप यूजुअली इसको यूज़ करेंगे based on the mod. Mod क्या है? रिपीटेड वैल्यूज़ जो आती हैं, ठीक है, repeated values from neighbours values. ये दो तरीके आपको रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन के लिए यूज़ करने के लिए मिलते हैं। अब एक बात आपने याद रखनी है कि how we can find the neighbours, find the neighbours. होता क्या है कि नेबर्स को फाइंड आउट करने के लिए आपके पास जितने भी पॉइंट्स हैं, से फॉर एग्जांपल नेबर्स को हमने फाइंड आउट करना है, ये मैंने पॉइंट इस तरीके से टू डी स्पेस के अंदर लगा दिया, ये वाला पॉइंट्स, और मैंने फाइंड आउट करना है कि इसके इर्द गिर्द कौन से जो पॉइंट्स हैं वो करीबी पॉइंट है, ठीक है। तो होता क्या है, मुझे इस पॉइंट से उन पॉइंट्स का डिस्टेंस मापना है, ठीक है। यानी कि इसका डिस्टेंस कितना है, इसका कितना है, इसका कितना है, इसका कितना है, इसका डिस्टेंस कितना है, इसका डिस्टेंस कितना है। और अगर आप पुराना लेक्चर याद करें जिसके ऊपर मैथमेटिक्स के अंदर मैंने बताया था कि हर एक पॉइंट एक वेक्टर को शो करता है, ठीक है। ये एक वेक्टर है टू डी कोऑर्डिनेट स्पेस के अंदर, ये एक वेक्टर है। जितने भी मैंने पॉइंट्स लगाए हैं ये सारे वेक्टर हैं, क्योंकि वेक्टर हम ज़्यादा नहीं लगाते तो इनकी टिप के ऊपर हम एक पॉइंट लगा देते हैं और जो पॉइंट्स जो होते हैं हम टू डी स्पेस के अंदर देखते हैं। इसका मतलब है जब आप एक वेक्टर ये है और एक आपका दूसरा वेक्टर है, इन दोनों का अगर आपने डिस्टेंस मापना है, so you need to find some mathematical equations जिनकी बेस पे आप इस डिस्टेंस को माप सकें। सो पहली चीज़ ये है कि जब भी हम K-Nearest Neighbor की बात करते हैं हमें पता होना चाहिए कि हम किस तरीके से दो पॉइंट का डिस्टेंस जो है उसको मेजर करते हैं। और दो पॉइंट के डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हमारे पास पहली टेक्निक होती है Euclidean distance, Euclidean distance, Euclidean distance, E U, E U C L I D E A N, Euclidean distance. ये यूक्लिडियन डिस्टेंस एक मेथड है जिससे हम फाइंड आउट कर सकते हैं distance. Second one is called, uh, Manhattan, Manhattan distance. The third one is Minkowski, Minkowski distance, और फिर हैमिंग डिस्टेंस भी होता है, which is not really, uh, at this point useful, but Hamming distance, ठीक है। तो ये चार डिस्टेंस जो हैं बहुत मशहूर ज़माना होते हैं और इन चार डिस्टेंस की बेस पे आप दो पॉइंट्स का आपस का डिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हैं। और ये चार जो डिस्टेंस हैं ये सिर्फ K-Nearest Neighbor में ही नहीं यूज़ होते, you can actually use them in multiple algorithm, जिनमें के मीन्स क्लस्टरिंग भी है, के मीन्स क्लस्टरिंग उसके अंदर भी ये यूज़ होगा, और there are many other algorithm. So distance matrix हमेशा यूज़ होते हैं, यानी कि अगर आप इस डिस्टेंस को मेजर करना सीख जाएं तो Machine Learning के अंदर आपको एक टेक्निक आ जाएगी जिसको डिस्टेंस मैट्रिक्स बोला जाता है, ठीक है। और हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर इन्हीं को डिस्कस करने वाले हैं। अब आपके लिए जो बात इस पूरे लेक्चर के लुब्बे लुबाब है वो ये है कि a man is known by the company he keeps, और we can say a data point is known by the company he keeps, ठीक है। यानी कि एक डेटा पॉइंट अपने करीबी दोस्तों से पहचाना जाता है। जब हम डेटा पॉइंट को डालते हैं किसी टू डी स्पेस के अंदर, we can actually measure the value of that data point or the class of that data point by measuring the distance between the other variables जो डेटा पॉइंट के वहाँ पे मौजूद हैं।
तो लेट्स सी कि कितने किस्म के डिस्टेंसेस और कैसे हम उनको देखते हैं। अब अगले लेक्चर के अंदर हम स्टार्ट करेंगे यूक्लिडियन से, फिर आगे जाएंगे मैनहट्टन पे, फिर आगे जाएंगे हम मिंकोस्की पे, फिर हम हैमिंग डिस्टेंस को देखेंगे। ये चार डिस्टेंस हम अगले लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं।